Hello learners, welcome back to my YouTube channel. And इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Basic Accounting Terms का पार्ट टू। इससे पहले पार्ट वन में मैं आप लोगों के साथ बिजनेस ट्रांजैक्शन, ओके, इवेंट और अकाउंट के बारे में डिस्कस कर चुकी हूँ, ठीक है। इससे पहले अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको ज़रूर देखना चाहिए। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, हम अकाउंटिंग का जो है from basic to advance level move करेंगे, तो आपको ज़रूर देखनी चाहिए हर एक वीडियो, आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम लोग काफ़ी ईजी लैंग्वेज में समझेंगे। और इस पर्टिकुलर वीडियो में जो हम समझेंगे वो समझेंगे कैपिटल, Drawing and Liability के बारे में। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कैपिटल को। कैपिटल अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो जो भी एक ऑनर बिजनेस में पैसा लगाता है उसको हम लोग कैपिटल बोलते हैं। देखिए, it refers to the amount invested by the proprietor in a business enterprise. Okay, जो भी वो अपने बिजनेस पे पैसा लगा रहा है दैट इज कैपिटल। और वो जो अमाउंट है वो कैश की फॉर्म में भी हो सकता है, गुड्स की फॉर्म में हो सकता है, एसेट्स की फॉर्म में हो सकता है। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि कैश की फॉर्म में, वैसे जनरली कैश की फॉर्म में होता है ज़्यादातर, बट वो गुड्स की फॉर्म में भी हो सकता है, एसेट्स की फॉर्म में भी हो सकता है। Okay, it is the amount with the help of which goods and assets are purchased in the business. क्योंकि अगर कुछ परचेज करना है तो पैसा चाहिए और वो पैसा क्या होता है, capital. Okay, as such, in order to calculate the amount of capital, all the current assets and fixed assets are added up and external liabilities are deducted out of it. देखो, एक कॉमन सी चीज़ है जो आपको समझनी है। जब भी आप लोग, आपको बैलेंस शीट वाली चीज़ पता होनी चाहिए। हम लोग क्या करते हैं बैलेंस शीट में, एक साइड तो आपकी यहाँ पे कैपिटल और यहाँ लाइबिलिटी होती है, ठीक है। एक साइड आपकी एसेट्स होती हैं, एसेट्स में आपका दोनों आ जाएगा, चाहे वो आपका करंट एसेट्स हो चाहे वो आपका नॉन करंट यानी कि फिक्स्ड एसेट्स हो। तो अगर आप ये चीज़ देखिए, एसेट्स में से जब एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़ को डिडक्ट कर देते हैं तो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़, अभी मैं आपको बताऊंगी कि एक्सटर्नल और इंटरनल लाइबिलिटी क्या होती है, तो आपका कैपिटल आता है। देखिए, आप लोगों को कैपिटल का फॉर्मूला क्लियर होना चाहिए। अगर मैं कैपिटल के फॉर्मूले की बात कर रही हूँ तो वो होता है assets minus liabilities, this one. Okay, ये आपको ध्यान रखना है, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, capital is equal to assets minus liabilities. Okay, अब आप एक और चीज़ ध्यान रखनी है। देखो, जो फॉर्मूलाज आप लोग करेंगे, चाहे वो छोटे से छोटा फॉर्मूला है, ये हर एक फॉर्मूला अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अकाउंट्स में। तो फॉर्मूला स्टार्टिंग से ही आप अपने फॉर्मूले इसको नोट डाउन करेंगे अलग से, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है क्वेश्चन बहुत इजी होता है, बट अगर हमें फॉर्मूला ही नहीं ध्यान होगा तो हम कैसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है।
देखिए for example suppose that the following balances appeared in the books of firm. Cash आपको ट्वेंटी थाउजेंड का, मशीनरी फिफ्टी थाउजेंड की, स्टॉक वन लाख का, डेटर्स फोर्टी थाउजेंड के, क्रेडिटर्स थर्टी थाउजेंड का। तो अब अगर आपको बोला जाए कैपिटल बताइए तो कैसे निकालेंगे? देखिए एसेट्स जितने भी है पहले उनको ऐड कर लीजिए। तो हमारे पास देखिए कैश एसेट है, मशीनरी एसेट है, स्टॉक एसेट है और डेटर एसेट है हमारे पास, ठीक है। तो ये अब इनको ऐड कर दीजिए, twenty thousand plus fifty thousand plus one lakh plus forty thousand, ठीक है। ये करने के बाद अब आप लोगों ने देखना है कि हमारे पास लाइबिलिटी कौन सी है। तो लाइबिलिटी आपके पास सिर्फ क्रेडिटर्स है थर्टी थाउजेंड, इसको लेस कर देंगे तो आपके पास जो ये वन लाख एटी थाउजेंड है ना, that is your capital, okay. और एक और चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है कि जो कैपिटल है उसको हम लोग ओनर्स इक्विटी और नेटवर्थ और नेट एसेट्स भी बोलते हैं, ध्यान रखना। कैपिटल को हम लोग ओनर्स इक्विटी और नेटवर्थ और नेट एसेट्स भी बोलते हैं, क्योंकि जब आप लोग देखो इसको नेट एसेट्स क्यों कहेंगे, क्योंकि जब आप एसेट्स में से जितनी भी एक्सटर्नल लाइबिलिटी है वो लेस कर देंगे तो आपके पास नेट एसेट्स ही आएंगे, ठीक है। नेटवर्थ भी बोलते हैं इसको और ऑनर्स इक्विटी भी बोलते हैं, जो बिजनेस में पैसा लगाया गया है ऑनर्स के द्वारा, ओके। नेक्स्ट जो टर्म है that is drawing. Drawing simple C language में अगर पर्सनल यूज के लिए ओनर बिजनेस से या कैश या गुड्स निकाल रहा है, विड्रॉ कर रहा है, तो उसको ड्राइंग माना जाएगा। Any cash or value of goods withdrawn by the owner for personal use or any private payments made out of the business funds. Business fund से अगर वो कोई भी प्राइवेट पेमेंट कर रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग ड्राइंग्स ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे withdrawn by the owner for personal use or any private payment made out of business funds, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट है that is liability. अगर मैं बात करूँ लाइबिलिटी की, एक ना अपने टर्म ध्यान रखनी है, एक होता है ओइंग टू, एक है ओइंग फ्रॉम, इस पे कंफ्यूज नहीं होना। अगर मैं बात कर रही हूँ ओइंग टू, ओइंग टू मतलब जैसे मान लो ओइंग टू आउटसाइडर लिखा हुआ है या कोई भी person A B C D, इसका मतलब टू जिसके आगे लग गया ना, owing to A owing to B, यानी कि आप लोगों ने उसे पैसे देने हैं तो वो आपकी लाइबिलिटी है। अगर ओइंग फ्रॉम आ गया, उस पर्सन फ्रॉम मतलब से, owing from A owing from B, तो उससे लेने हैं तो वो आपका डेटर्स में काउंट होगा, ये ध्यान रखना। Language play a very important role in every subject, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो लाइबिलिटी की अगर मैं बात करूं, it refers to the amount which firm the owes to outsiders.
आउटसाइडर्स में हम प्रोप्रिएटर्स का जो पैसा है, जो उन्होंने कैपिटल लगाई हुई है, उसकी बात नहीं कर रहे हैं वैसे जनरली। तो it refers to the amount which the firm owes to outsiders. In the words of Finney and Miller, liabilities are debts, they are amount owed to creditors. ठीक है, तो अब हमने एक इक्वेशन सीखी थी लाइबिलिटी, मतलब कैपिटल का आपने देखा था एसेट्स माइनस लाइबिलिटी। ओके, तो अगर लाइबिलिटी निकालनी होगी तो क्या होगा हमारे पास, एसेट्स माइनस कैपिटल। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। लाइबिलिटी का क्या होगा, एसेट्स माइनस कैपिटल। ओके, देखिए, Thus, when a firm purchases goods on credit from A, the amount owing to A is a liability. For example, एक फर्म ने जो है A से क्रेडिट में, यानी कि अगर हम कहें उधार में रुपीज़ वन लाख की गुड्स ली हैं, तो ये जो वन लाख है ना, ये लाइबिलिटी हो जाएगी बिजनेस की। ठीक है, likewise when a bank account is overdrawn, overdrawn मतलब आपने एक टर्म सुनी होगी बैंक ओवरड्राफ्ट, यानी कि सपोज आपके बैंक के अकाउंट में पच्चीस हज़ार थे और आपने तीस हज़ार निकाल लिया, एक्स्ट्रा अमाउंट निकाल लिया ना, तो यहाँ पे पाँच हज़ार आप ओइंग टू बैंक हो। ठीक है, the amount owing to bank that is bank overdraft is known as liability. ठीक है, लाइकवाइज ध्यान रखना the bills payable, creditors, unpaid wages, यानी कि जो आउटस्टैंडिंग तो हो गए हैं जो वेजेस, वो अभी, अब देखो आउटस्टैंडिंग वेजेस का मतलब क्या हो गया, जैसे सपोज ट्वेल्व मंथ्स की जो सैलरी है उसमें से आपने इलेवन मंथ्स की तो जो सैलरी है वो दे दी है एम्प्लॉयज़ को, बट अभी भी आप लोगों ने ध्यान रखना है अभी भी वन मंथ की आउटस्टैंडिंग है, तो ये हमारी अनपेड वेजेस है, तो ये लाइबिलिटी है हमारी। ओके, देखो जो लाइबिलिटीज है उसको हम टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, एक इंटरनल लाइबिलिटी, ठीक है, इंटरनल लाइबिलिटी में क्या होगा, all the amounts which a business entity has to pay to the proprietor और ओनर्स। देखो जो ओनर्स हैं, जैसे मान लो शेयर होल्डर्स हैं, ठीक है, उन्होंने जो पैसा लगाया है वो हमारी एक इंटरनल बिजनेस की वो एक इंटरनल लाइबिलिटी है, such as capital, accumulated profit. Accumulated profit मतलब जो हम प्रॉफिट इकट्ठा कर रहे हैं। ओके, अगर अब हम बात करें एक्सटर्नल लाइबिलिटी की, तो जो एक्सटर्नल लाइबिलिटीज हैं, all the amounts which a business entity has to pay to the outsiders is known as external liability, such as creditors, bills payable, loan, ये बाहर के लोगों को देना है तो ये एक्सटर्नल लाइबिलिटी में काउंट होगा। देखिए जो लाइबिलिटीज हैं उनका एक और भी क्लासिफिकेशन है, वो जो क्लासिफिकेशन है वो नॉन करेंट और आप भी पढ़ेंगे शॉर्ट टर्म या फिर करंट लाइबिलिटी। तो जब नॉन करंट यहाँ पे बात आ रही है ना, तो ये आपका ध्यान रखना, ये आपका टाइम पीरियड से रिलेटेड है, ठीक है।
These refer to those liability which fall due for payment in a relatively long period, normally after more than one year. यानी कि जनरली जब एक साल से ज़्यादा के लिए लाइबिलिटी अराइज हो रही है, that will be your non current liability. Okay, long term liability भी बोल सकते हैं, जैसे कि लॉन्ग टर्म लोन्स बैंक से लिए हुए हैं, डिबेंचर्स वगैरह। ओके, और अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ की, तो जो शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ होती हैं, current liabilities refer to those liability which are to be paid in near future, normally within one year. मतलब ऐसी लाइबिलिटीज़ जो विद इन वन ईयर देनी है, यानी कि पहले क्या था आपका जो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी था उसमें आपको होता था वन ईयर से ज़्यादा, लेकिन जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे विद इन वन ईयर, यहाँ पे मैंने हाईलाइट इसलिए किया है, तो वो आपकी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी या फिर करंट लाइबिलिटी होगी। तो आपको एग्जाम्पल ज़रूर पता होने चाहिए चीज़ों के। फॉर एग्जाम्पल बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया आपका, okay, bills payable, creditors, outstanding expenses, short term loans. अगर लॉन्ग टर्म लोन्स होंगे तो वो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी में आएंगे, बट अगर आपके शॉर्ट टर्म लोन्स हैं तो वो शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ में काउंट होंगे। ओके ओके गाइस, तो ये मैंने आप लोगों के साथ काफ़ी इजी लैंग्वेज में डिस्कस किया है, बट फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, keep learning and keep sharing. Have a nice day.